हाय स्टूडेंट्स, जैसे कि आप जानते हैं हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में अपना नया चैप्टर स्टार्ट किया था ट्रिग्नोमेट्री, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, जिसमें हमने एक तो डेफिनेशन पढ़ी थी ट्रिग्नोमेट्री की क्या होती है, उसके बाद हमने पढ़ा था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होता है, फिर हमने उसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स की थी, फिर उसी बेस पे हमने जो हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज थी 8.1 उसको सिंप्लीफाई किया था। तो अब जो हमारा नया टॉपिक पढ़ना है इसमें हमने पढ़ना है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, फिर से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ही पढ़ना है ऑफ सम स्पेसिफिक एंगल्स। क्या पढ़ना है? Trigonometric ratios of some specific angles, मतलब एक स्पेसिफिक एंगल की बात करनी है, ना कि इन जनरल। हमने जो पिछली बार ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़े थे वो हमने इन जनरल बात की थी, बट अब जो हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़ेंगे उसमें हम एक स्पेसिफिक एंगल की बात करेंगे, स्पेसिफिक एंगल की बात करेंगे, जैसे 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, ऐसे ऐसे एंगल्स की हम बात करेंगे कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू क्या होगी इन इन वे, इन इन एंगल्स पे, जो कि मैंने आपको अभी बताया। तो सबसे पहले जो है इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ 45 डिग्री, हमने क्या पता करना है, जो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकाले थे उसी में हमने बताना है कि 45 डिग्री पे अगर आप साइन 45 लिखोगे, कॉस 45 लिखोगे, टेन 45 लिखे, लिखोगे, कॉट 45 लिखोगे, सेक 45 लिखोगे या कोसेक 45 लिखोगे, तो उनकी जगह वैल्यूज क्या आएगी, वही हमने इस चैप्टर में डिस्कस करना है। ठीक है, तो फर्स्ट वन हम देखते हैं अपना ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ 45 डिग्री। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक राइट ट्राइंगल बनाते हैं, क्योंकि आपको पता है ये जो पूरा चैप्टर है हमने राइट एंगल्ड ट्राइंगल पे ही बेस्ड पढ़ना है। तो ये मैं एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल बना रहा हूं, ध्यान से देखना। इसका नाम रख रहा हूं यहाँ पे ए, यहाँ पे रख रहा हूं बी, यहाँ पे रख रहा हूं सी। ये मैंने एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाई, जो राइट एंगल्ड है कहाँ पे, बी पे। मैं क्या करता हूं, इसका एक एंगल, एक एंगल मान लेता हूं कितना, 45 डिग्री का। सपोज इसका जो एक एंगल है, जो एंगल ए है, ये 45 डिग्री है। तो सिमिलरली एंगल सी भी 45 डिग्री होगा, एंगल सी भी 45 डिग्री ही होगा। तो अब हम करेंगे कैसे, करेंगे कैसे, तो ये भी मैंने 45 लिखा, ये भी आएगा 45 डिग्री। जैसा कि आप जानते हैं लास्ट टाइम हमने एक चीज पढ़ी थी, एक थ्योरम पढ़ी थी, उसमें क्या पढ़ा था हमने, अगर कोई दो एंगल हैं वो दोनों बराबर हैं, वो दोनों बराबर हैं, तो उनके अपोजिट वाली साइडें क्या हो जाएंगी, बराबर। अगर ये 45 डिग्री का एंगल है तो ये भी 45 डिग्री है, क्योंकि 45 प्लस 45 हो गया 90, 90 प्लस 90 हो गया 180, क्योंकि इस पूरी ट्राइंगल के इंटीरियर एंगल का सम होता है 180। ठीक है, तो अगर ये एंगल और ये एंगल बराबर है, ये लाइन देख रख रहा हूं, ये एंगल और ये एंगल बराबर है, तो ये साइड तो ये साइड बराबर होगी, ये साइड और ये साइड बराबर होगी। तो मैं क्या करूंगा, इस साइड को मान लूंगा ए। तो अगर मैंने इस साइड को ए माना तो ये वाली साइड भी कितनी होगी, ए। ठीक, समझना अच्छे से। तो अगर ये साइड मैंने ए सपोज की, ए मान ली, तो ये वाली भी ए होगी। तो ये वाली साइड भी दी है, ये वाली साइड भी दी है, तो ये जो 90 डिग्री के सामने वाली साइड होती है इसको हाइपोटेन्यूज कहते हैं। क्या कहते हैं, हाइपोटेन्यूज। तो ये हम निकाल सकते हैं बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। तो जब ये वाली साइड भी निकल जाएगी, जब ये वाली साइड निकल जाएगी तो तीनों साइडें इस ट्राइंगल की निकल जाएंगी, और with respect to angle A निकालेंगे तो एंगल ए आपको पता है कितना है, 45 डिग्री, तो सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इसके निकल जाएंगे। ठीक है, तो हम लिखते हैं in right angled triangle A B C, तो मैंने क्या लिखा, in right angle triangle A B C right angled at B, right angle triangle है जो राइट एंगल्ड है कहां पे, बी पे। Let one of the acute angle is 45 degree, तो एक एक्यूट एंगल मैंने इसका 45 डिग्री मान लिया, तो दूसरा भी सिमिलरली 45 डिग्री ही आएगा, जैसे कि मैंने आपको समझा दिया। तो एंगल ए और एंगल सी बराबर होंगे, किसके बराबर होंगे, 45 डिग्री। अगर ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा तो बी सी और ए बी बराबर होगा, दैट मीन ए बी और बी सी बराबर होगा, because sides opposite to equal angles are equal. तो लेट कर लिया मैंने ए बी और बी सी को किसके बराबर, ए के बराबर, ये भी ए और ये भी ए। अब मेरा क्वेश्चन है अगला कि मुझे ये हाइपोटेन्यूज फाइंड आउट करना है, तो मैं क्या करूंगा, therefore using PGT in triangle ABC we get, तो ए सी का स्क्वायर हाइपोटेन्यूज का square equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो दिस इंप्लाइज ए सी का स्क्वायर सिमिलरली ऐसे ही रख देता हूँ, तो ए बी, ए बी देखो कितना है भाई, ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर, क्योंकि बी सी भी ए है, तो ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर हो गया भाई टू ए का स्क्वायर। अब मुझे स्क्वायर नहीं चाहिए, तो squaring both side, now squaring both side we get, तो देयरफॉर नहीं, नाउ स्क्वेयरिंग नहीं लिखना था यहाँ पे, now taking square root, now taking square root both side we get A C का square equal to under root two A का स्क्वायर। तो ये और ये हो गया कैंसिल, तो बच गया मेरे पास ए सी इक्वल टू, देखो इसका रूट अलग लगेगा रूट टू और इसका रूट अलग लगेगा, ये तो आपको पता ही है। तो ये और ये हो गया कैंसिल, तो मेरे पास बच गया कितना, ए रूट टू। तो दिस एम्प्लाइज ए सी मेरे पास कितना निकल गया, ए रूट टू। ये वाली चीज निकल गई मेरे पास कितना, ए रूट टू। तो ये वाली चीज भी मेरे पास आ गई। अब क्वेश्चन है मेरा, अब मुझे ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज फाइंड आउट करने हैं। तो देखो अब रेफरेंस एंगल ये रखो या ये रखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों 45 डिग्री है, आप ये रखो या ये रखो। तो मैं इस वाले को रखता हूं, तो ये बन जाएगी बेस, ये बन जाएगा परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालते हैं one by one. First one, तो मैं क्या करता हूं, लिखता हूं यहां पे now if reference angle is A, अगर मैं रेफरेंस एंगल किसको मानता हूं, ए को, देन ए बी बन जाएगा मेरे पास ए के बराबर, दैट इज ये है बेस, बी सी बन जाएगा मेरे पास ए के बराबर, ये है हमारा perpendicular, clear, and A C बन जाएगा मेरे पास ए रूट टू, जो हमारा क्या है, हाइपोटेन्यूज। क्लियर यहां तक। तो therefore using the definition of trigonometric ratios we have, अब डेफिनेशन लगाएंगे हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की, जो क्या है, पहली, सबसे पहली हमने निकालना है साइन 45 डिग्री। याद है किसी को? पंडित बिहारी प्रसाद, हर हर बोल, ठीक है। ये पहला होता था sine cos tan cot sec cosec, ठीक है, ऑर्डर एक याद रखना है। तो साइन पी अपान एच, बताओ भाई परपेंडिकुलर यहाँ पे लिखा हुआ है A hypotenuse A root two तो ये ए और ये ए कैंसल बच गया one upon under root two. Clear ये होगी पहली बात। दूसरा कॉस 45 डिग्री बताओ भाई कॉस बी अपान एच जल्दी जल्दी करते हैं। Base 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 A hypotenuse A upon root two ये ये cancel one upon root two ये भी यही। टेन फोर्टी फाइव बताओ जल्दी जल्दी टेन फोर्टी फाइव किसके बराबर? Tan B upon sorry P upon B perpendicular कितना? ए बेस कितना? ए तो ए अपान ए हो गया वन। कॉट फोर्टी फाइव ये वाला कॉट कॉट ये है तो B upon P base A perpendicular A हो गया one. Sec 45 degree H upon B ये आपको याद होगा अब hypotenuse A root two upon A ये और ये कैंसल बच गया root two. And the last one cosec 45 is equals to H upon P तो एच कितना है भाई? Hypotenuse A root two perpendicular कितना है भाई? पता है आपको ए ये ए और ये ए कैंसल बच गया रूट टू। ये आपकी आई जी वैल्यूज, ये आपकी आई वैल्यूज, ठीक। तो ये था हमारा पहला trigonometric ratios of 45 degree, trigonometric ratios of 45 degree. तो अगली वाली वीडियो में हम करेंगे trigonometric ratios of 30 degree and 60 degree, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप इसे शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस।